Hello everybody, welcome to unit 4 of class 2। आज हम बात करने वाले हैं किसकी? CountingInTens की। ऐसे ही सीख जाओ, जो 10 कंप्लीट करता है उसको बोलते हैं 10, जिसमें 10 कंप्लीट हो जाते हैं उसको क्या बोलते हैं? 10। वही काउंटिंग अपन करने वाले हैं किसमें? 10 में। बोलते हैं ना 10 10 के उसमें चलने दो। Chickens and the clever fox, बहुत प्यारी स्टोरी है। Chicken and the clever fox. Fox clever होती है, वो डोंकी कैसे क्लेवर बोल दिया मेरे को समझ में नहीं आया। फॉक्स मतलब लोमड़ी, लोमड़ी क्लेवर होती है। स्टार्ट अवर स्टोरी, यहां से देखते चलना। टिकलू, नाम देख लो क्या है, Tiklu. Tiklu farmer has many chicken in her farm. Tiklu नाम का फार्मर है, उस फार्मर के पास में बहुत सारे चिकन्स है। चिकन्स मतलब मुर्गी के छोटे छोटे बच्चे। One day a clever fox saw this naughty chickens playing around. लोमड़ी की नजर पड़ गई किस पे? ये चिकन्स पे। अब देखो लोमड़ी तो खाएगी इनको, देखना कैसे। From that day she started stealing and eating chickens every day. अब टिकलू के जो चिकन्स थे ना, फॉक्स उसको खाना शुरू कर देती है। अब टिकलू किसान है, पूछता है, hey do you eat my chickens? Tiklu बोलता है, ए फॉक्स तू मेरे चिकन्स तो नहीं खाती है? No dear, I am your friend, how can I eat your chicken? नहीं, मैं तुम्हारी सहेली हूँ, मैं तुम्हारे चिकन्स कैसे खा सकती हूँ? Tiklu thought of counting her chickens every morning. Tiklu ने कहा अब मैं रोज सुबह अपने चिकन्स को काउंट कर लूंगी, एंड इवनिंग, सुबह भी और शाम भी। But the chickens kept moving around here and there. ओहो, अब ये मुर्गी के बच्चे को एक जगह कौन कैसे इकट्ठा करेगा, वो हर जगह घूमते हैं। She said I will put 10 chicken in one basket. क्या करती है, दिमाग लगाती है। क्या करती है, 10 चिकन को एक बास्केट के अंदर डालती है और काउंट कर लेती है। And I will find any of them missing, I will give fox a tight slap. Slap का मतलब थप्पड़ होता है। स्लैप का मतलब क्या होता है? थप्पड़। बोले अगर कोई भी चिकन कम हुआ तो फॉक्स को तो मैं थप्पड़ लगाऊंगी। देखना ध्यान से क्या हुआ। In the morning she counted her chicken. Morning में काउंट करेगी, मेरे साथ बोलो, ये भी कितना 10, ये भी कितना 10, ये भी कितना 10, ये भी कितना 10, ये भी कितना 10। 10, 20, 30, 40, 50, 51, 52, 53, 54। कितने आ गए टोटल? 54। 50 प्लस 4, 54।
बात समझे कि नहीं समझे? देखना 54 है। How many basket of 10 chickens are there, कितनी बास्केट है 10 चिकन की? 5। 10 चिकन की कितनी बास्केट है? 5। और टोटल करो 50 प्लस 4 तो हो गया 54। काउंट कर लिया मॉर्निंग में। In the evening she counted the chicken again, शाम के समय उसने फिर काउंट किया। There are dash basket of 10 chicken. अरे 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 1 2 3 4, बाप रे बाप, केवल 4 ही बास्केट है और ये 2 इधर है। 4 बास्केट है, 4 बास्केट में चिकन है और ये 2 इधर है। देखो क्या हो गया, क्या हो गया, ये एक ऊपर भी है, देख लो देख लो देख लो देख लो, ये देखो देखो देखो, 1 2 3, 4 बास्केट में है और ये 1 2 3, बाप रे कुछ मिसिंग है, कुछ चिकन्स मिसिंग है, मिसिंग है। There are dash baskets of 10 chicken, basket कितनी की है बोलो बोलो, 4। There are 40 plus 3 total हो गए 43। ये 40 है और ये 3 है, टोटल कितने हो गए 43। ये बताओ यहाँ पे 54 थे और यहाँ पे कितने बचे 43, मतलब ये एक गया इधर से और एक बास्केट पूरी गई कितने की, 10 की। एक बास्केट और थी ना, पहले 5 बास्केट थी, अब 4 बास्केट है, मतलब एक बास्केट में कितने चले गए 10, और यहाँ पे पहले 4 थे अब 3 है, मतलब यहाँ से कितने गए 1, 10 और 1 कितने चले गए 11, कितने चले गए 11। समझ में आया कैसे गए? पहले 54 थे अब 11 चले गए और बचे हैं 43। टिकलू का तो दिमाग ही खराब हो गया होगा, रुक बोले बताता हूँ, दिया होगा उसके फॉक्स को अच्छे सी। Bhanu collect stick from the jungle, ये भानु है, ये स्टिक्स लेके आता है कहाँ से, जंगल से, और बेच देता है मार्केट में। वही लकड़ी वाला, लकड़हारा वही है। He uses 10 stick to make 1 bundle, 10 लकड़ियों का एक क्या बना देता है वो, गट्ठा। 3 बंडल्स, देखो कितने बंडल है, 3, एक में कितनी है 10, तो 10 इंटू 3 30। ये बात समझ में आई कि नहीं ये बताओ। एक में कितनी 10, तो 3 में कितनी 10 थर्टी थर्टी। आगे देखो, now how many sticks in all are this, ये काउंट करेंगे अपन। हाँ बोलो 10, बोलो ना 10 20 30, यहां से काउंट कर लो, 30 प्लस 3 33, 36 और ये 3 39। टोटल कितनी स्टिक्स है 39। ये बात समझ में आई कि नहीं आई? फिर से कितनी स्टिक्स है टोटल 39। 4 बंडल्स वुड हैव, कितने बंडल्स है बोलो ना 4, एक में कितनी 10, तो 4 बंडल में कितनी 40 हो गया।
बात जम रही ना? There is a wedding in Malti's house. Malti के घर में क्या है? वेडिंग। वेडिंग मतलब शादी। She is making garland. Garland का मतलब होता माला। गार्लैंड का मतलब क्या होता? माला। फ्लावर गार्लैंड मतलब फूलों की माला। ये देख लो फ्लावर्स है और ये गार्लैंड है। दस फ्लावर की एक माला बन जाती है। टेन फ्लावर को वो कलेक्ट करती है और क्या बना देती है? एक माला। मतलब एक माला में कितने फूल आएंगे? दस फूल आएंगे। ठीक है, अब देखते चलना यहाँ पे क्या हुआ। देखो काउंट करो, ये कितने फ्लावर्स है? लिखा है एट, और ये कितना है? One two three four five. Five मतलब फिफ्टी और एट कितना हो गया? Fifty eight. बताओ तुमको टेन में काउंटिंग समझ में आ रही कैसे होती है? How many flower are this? अब फिर से काउंट करो, बोलो ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty. कितने हो गए? सिक्सटी। और ये काउंट करो sixty one, sixty two, sixty three, sixty four, sixty five, sixty six, sixty seven. ये सब काउंट किया तो कितने हो गए? Sixty seven. पहले टेन का काउंट किया, फिर इंडिविजुअल काउंट किया। How many garland of ten flower can you make using twenty one flowers? कितना? ट्वेंटी वन है। एक में कितने आएंगे? Ten, one two three, three और फोर सेवन एट नाइन टेन। एक में कितने आएंगे? टेन। देख लो एक में कितने आएंगे? One two three four seven eight nine ten. ये गार्लैंड बनेगा कितने का? टेन का। बोलो गार्लैंड कितने का बनेगा? टेन का। ये एक बना, ये दूसरा बना, इसमें भी कितने? टेन, इसमें भी कितने? टेन। अब यहाँ पे कितना फ्लावर बचेगा? एक फ्लावर बचेगा। तो हम कितने गार्लैंड बना सकते हैं ट्वेंटी वन फ्लावर से? आप बताओ कितने? टू। बाकी तो रह जाएगा एक जैसे का वैसा। Leela, can you see all this pencil? हाँ हाँ ठीक है। How many are this? If you make a good guess you will have off. पूरी पेंसिल मिल जाएगी, सही गैस करना। मैं तुमको गैस करना सिखाता हूँ। ये बता दो पहले, ये कितने हो गए? फोर। ये काउंट करो, two four six eight ten. ये कितने का बंच बना? टेन का। बस देखते चलना। बोलो टेन, बोलो ना टेन, फिर बोलो टेन, फिर बोलो टेन, टेन ट्वेंटी थर्टी। अब भी अपन गैस करेंगे, देखना जहां बंच बनेगा टेन बोल देना, बंच बनेगा कितना बोल देना? टेन, टेन ट्वेंटी थर्टी। फिर अपन आगे चले, हाँ ये थर्टी याद रखना, फोर्टी, थर्टी के बाद यहां पे आए फोर्टी, फोर्टी के नीचे फिफ्टी, फिफ्टी के नीचे सिक्सटी। अब मैं नीचे से ऊपर लेके चलता हूं, बोलो टेन ट्वेंटी थर्टी, ये कितना हो गया? थर्टी। फिर यहां पे देखो फोर्टी फिफ्टी, ये कितना है? फोर्टी, ये कितना है? फिफ्टी, और ये देखो ये कितना है? सिक्सटी, और ऊपर कितनी है? Four, sixty plus four sixty four. पूरी पेंसिल अपने को मिल जाएगी क्योंकि अपना गैस पूरा सही है।
How many packet of ten pencil are there? कितने पैकेट है? सिक्स पैकेट है। How many pencil are outside the packet? Outside कितनी है? फोर। तो टोटल कितना हो गया? सिक्स फोर सिक्सटी फोर। और मेरे हिसाब से आपको सबको समझ में आया। अब ये कनक है, बहुत सारी बिंदी लेके आ रही है। डज she have, देखना यहाँ पे बिंदी काउंट करेंगे अपन, three four three ten, three four three ten, three four three ten, ten twenty thirty forty fifty sixty seventy. Total बिंदी कितनी हो गई? सेवेंटी। कितने बॉक्स में? सेवन बॉक्स में टोटल बिंदी आ रही है सेवेंटी। याद रखना टेन सेवन जा seventy. How many packet does she have? अब भी बताया कितने पैकेट है, S E V E N seven. So how many bindis in all? Seventy. Seven packet, total bindi seventy. Each packet है कितना बंदा? तीन चार तीन। नाउ टेन बिंदी ना डिफरेंट वे। टेन बिंदी को रखना है किस वे में? डिफरेंट वे में। डिफरेंट वे में कैसे रख सकते हैं ये देखना। Two three two three, two three two three, two three two three, five four five, ये भी टेन। और डिफरेंट वे क्या है? थ्री फोर थ्री के अलावा टू थ्री टू थ्री हो गया। और डिफरेंट वे देखो, वन टू थ्री फोर, एक और डिफरेंट वे क्या है? वन टू थ्री फोर। एक डिफरेंट वे क्या है? टू थ्री टू थ्री। है कि नहीं है डिफरेंट वे? हो गया, हो गया, हो गया। यहाँ हमारी ये वाली भी यूनिट हो गई पूरी complete. Thank you so much. कुछ नहीं है, यूनिट फोर में बहुत छोटी सी यूनिट है, छः पेज की यूनिट है, हो गई। मेरे को बड़ा अच्छा लग रहा है। इस यूनिट में हमको बस एक ही चीज़ सीखना था, किस में काउंट करना है अपने को? टेन में। टेन और फिर जो बचा वो individual. Thank you so much for watching this video.